दोस्तों, टाटा ने अल्ट्रोज के पुराने मॉडल के variant X E plus, X T dark edition और X T A dark edition variant को कंपनी ने बंद कर दिया था, लेकिन किसी को नहीं लगा था कि अल्ट्रोज के कोई और भी वेरिएंट्स दोबारा से लॉन्च हो सकती हैं। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि टाटा ने अल्ट्रोज के जो भी वेरिएंट बंद किए थे उसके बदले तीन वेरिएंट लॉन्च कर दिए हैं, जिसमें आर वन, आर टू और आर थ्री शामिल है। इसके अलावा कार को तीन कलर में पेश किया गया है, जिसमें प्योर ग्रे, ऑटोमेटिक ऑरेंज और एवेन्यू व्हाइट कलर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, ज्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए बताता हूं कि इस बार अल्ट्रोज में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं और क्या feature कंपनी ने बढ़ाया है। तो सबसे पहले अल्ट्रोज के लुक और डिजाइन के बारे में बात करूं तो altroz Racer को कंपनी ने ज्यादा स्पोर्टी डिजाइन किया है। इस कार के बोनेट से लेकर रूफ तक रेसिंग स्ट्रिप्स देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा फ्रंट फेंडर पर रेसर बैजिंग दी गई है। इसकी ग्रिल में थोड़ा बहुत बदलाव देखने को मिल जाएगा। कंपनी के द्वारा इस कार में 16 इंच का एलॉय व्हील दिया गया है। बहरहाल एक्सटीरियर में इसके अलावा और कुछ ज्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगी। पावर और performance के बारे में बात करूं तो इसमें कंपनी ने 1.2 लीटर की क्षमता वाला 3 cylender turbo petrol engine का उपयोग किया है, जो कि 120 पीएस की पावर और 170 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इस इंजन को 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन गियरबॉक्स से जोड़ा गया है। ये बेहतरीन एडिशन है क्योंकि रेगुलर आई टर्बो इंजन में 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों, इसके बाद इसकी feature की बात करूं तो feature दिखेगा कि कंपनी ने तगड़ा feature दिया हुआ है। तो सबसे पहला है C pillar mounted rear door handles, electric power steering, dual clutch automatic, wireless charger, voice activated electric sunroof, spacious cabin, premium design interior, rear AC vents with rear power outlet, 360 degree camera system, 26.5 semi का screen infotainment system, wireless Apple CarPlay, Android Auto ventilated front seat, ESC 7 inch का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, सनरूफ और 6 एयरबैग जैसे feature शामिल किया गया है।